हेलो दोस्तो नमस्कार गुड मॉर्णिंग गुड इवनिंग और गुड आफ्टरून सब के लिए बहुत बहुत धन्य बाद दोस्त चाहे आप वीडियो जीस टाइम पर देखें सभी के लिए स्वागत है इसलिए मैंने गुड मॉर्णिंग गुड इवनिंग गुड नून दोस्त आज का वीडियो है पार्स आप स्पीच के बारे माम लोग पढ़ेंगे और बहुत ही जबर्दस्त तरीके से पढ़ेंगे बिल्कुल अलग वे साइद मैं गरंटी तो नहीं दे रहा हूं बट मेरा उमीद है दोस्त मैं दावा कर रहा हूं कि इस प्रकार से आपने प आप सभी से रीक्विस्ट है वीडियो को अन तक देख ले और फिर जीवन में कभी पार्स आप स्पीच न भूले जहां देखें वाक में वर्ड कोई भी वर्ड किस चीज़ का काम कर रहा है देखते हैं बताई बताईएगा कि यह नाउन है कि पुनाउन है कि एडजेक्टि सीटैंस कि अधा दोस्त सेनलिक्रा और सन्टैंस का मताव थता दोस्त वाकतना है यह होता है यह आपाइस ब्रांड क्या होता है क dont your Group of words and gives a complete meaning. इविध्यान ना? Group of words and gives a complete meaning. Okay, दोस्ट? Is called sentence. तो यह तो दोस्टो थो गया हमाँ sentence. कि एक वाक्ट को बनाने के लिए क्या चाहिए में? यह चाहिए पर इस पर देना है. Group of words यानि इसमें चाहिए group of किसका माइडियर? Words का. ओके? दूसर चाहिए एक वाक्ट में. Complete meaning क्या चाहिए माइडियर? तो अध्यास देखिए वीडियो को. अगर आप विद्यार्थी हैं, पढ़ना चाहते हैं दोस्त, तो वीडियो को प्लीज आपस रिक्वेस्ट जरू अन तक देख लें. मैरी गरांटी है दोस्त कि फिर इस परकार से आपको यूटूब पर नहीं मिलेगा. तो कर एक वाक्त में माइडियर चाहिए ग्रूप अफ वर्ड्स एंड कम्प्लिट मिलेग, ठीक है? आग लेजी, तो एक सब्ध, दो सब्ध, तीन सब्ध, यानि यह होगया हमारा सब्दो का ग्रूप, यह क्या होगया दोस्त? यह होगया ग्रूप, ओके माइडियर, यह है हमारा ग्रूप अफ वर्ड्स, ओके दोस्त? यह होगया ग्रूप अफ वर्ड्स, और आपको एक ची complete meaning भी है दोस्त, यहाँ पह एक सब्द, दोससब्द, तीन सब्द, यहाँ पर तीन सब्द और तीनों का अर्थ भी निकल भगा है, माई डियर, समझ में रहा है कि नहीं, तीनों का अर्थ निकले का लड़के आलसी होते हैं, तो पुर्ण अर्थ निकल गया, तो यह है माई डियर सेंटेंस, अगर कोई पुछे सेंटेंस किसे करते हैं, तो कहना कि ग्रूप अफ वर्ड्स और गिफ्स, अ कम्प्लिट मिनिंग, सेंटेंस, तो यह तो सेंटेंस है दोस्त, लेकिन माई डियर, हमें तो पढ़ना है स्पीच, क्या पढ़ना है दोस्त, और स्पीच कहता है माई डियर, कि किसी भी व्यक्ति का जो स्पीच होता है, वह एक वाक्ष से तो पुरा होगा नहीं, तो इसमें चलता है माई डियर स् में collection of sentences वाक्यों के समुव जिसमें 3, 4, 2, 5, 10 वाक्या आजये जिसमें इनसान अपने speech को पूरा करने के लिए बहुत सारे वाक्यों को यूनिट बेलेकर चलता है कहाँ रिस डोस्त यूनिट बेलेकर चलता है ध्यान दिगा कि अगर कलेक्शन अफ वर्ट्स हो चाहे भाई साथ वह रीटेन हो या भाई साथ एक पोकेन हो लेकिन कलेक्शन होना चेंग किसका सेंटेंस का ओके डियर अगर यह सब unity में होंगे तब जाकर हम अपने अंदर के feeling को क्या करेंगे भाग। हम अपने अंदर के feeling को emotion को क्या करेंगे ब्यक्त कर पाएंगे और वही हमारा speech कहलाता है ओके दोस्त बहुत ध्यास पढ़िया कि collection of sentence sentence में क्या होता है और एस speech में sentence का क्या आता है sentence का collection आता है यानि वाक्यों के क्या होते हैं बहुत समू होते हैं और बहुत साथ दिसमाल में बोलता हूँ कि I get up I get up at 5 o'clock in the morning देखें कितना मैंने बोला I get up at 5 o'clock in the morning first of all सबसे पहले first of all I turn T U I turn off the alarm सबसे पहले मैं alarm को बंद करता हूँ then I go to sorry then I drink a glass of hot water then I go to toilet यानि पूरे आपने एक बहुत सारे वाक्य को यूज किया तो यह क्या बनेगा दोस्त a speech बना क्या आप बनेवाऊ a speech यानि कि जब बहुत सारे वाक्य को एक साथ यूज किया जाएगा तो क्या बनेगा a speech बनेगा okay my dear यह तो एक सेंटेंस है अब सोल्जर का बहुत कुछ मैं लिख दूए यहां पर यूज किया अएगा है तो किया आएगा लिख यह बने है अपराइगा रवाडे ध्यान दो ध्यान दो यह प्रकार का स्पीच हो गया क्या हो गया यह स्पीच है और इसी यह स्पीच को मैं टुकरा टुकरा कर दूँ अलग अलग कर दूँ बिल्कुल छोड़ा छोड़ा कर दूँ तो यह बनता है मेरा एक, दो, तीन, चार, पांच यह सब भाग है देखें, टोटल भाग गया है यह इसके पार्ट है और जब मैं इसको अलग-अलग करता हूँ सारे, तो यह स्पीच के बनते हैं क्या बनते है दोस्त? इसे को बोलते हैं लोग पार्ट्स ओफ एस स्पीच अलब आए समय में जिसमें बहुत सारे वाग आ गये और बहुत सारे वाग आते हैं तो क्या बनता है दोस्त? एस स्पीच बनता है और इसे यह स्पीच के परतेक एक पार्ट जिससे यह हो गया तो किसका काम को रहा है? एडजेक्टिव का यह क्या है? नाउन है यह क्या है? फेल भर्व है यह क्या है? एडजेक्टिव है यानि हर वर्ड का कही न कही कुछ न कुछ खास परियोग है वाक्य में कुछ न कुछ परियोग है और इसी लोग कहा है क्या कहा है वाओ कि सब्दों के क्या बोले वाओ जब अंगरेजी सब्द किसी वाक्य में आते हैं तो उनके परियोग के अधार पर, उनके कार्ज के अधार पर, उन्हें जिस भाग में बाटा गया, जितने भाग में उसे parts of speech कते हैं, या देगे माइडियर, तो यही आपको पढ़ना है, parts of speech, कोई दिकत, तो आज हम लोग पढ़ना है parts of speech, यानि कि इनका काम क्या है, और parts of speech किते हैं, there are eight kinds, there are eight kinds of parts of speech, इतना तब को याद हो गया, parts of speech, आठ प्रकार कोते हैं, यानि संसार के सभी अंग्रेजी सब्दों को वाक्य में उनके परियोग के अधार पर, आठ भागों में बाटा गया है, ओके माइडियर, तो कौन कौने दोस्त, प्रध्यान दो, सबसे पहला हम लोग पौर रहे हैं, आठ भाग में से, फर्स्ट भाग, नाउन, पर यदि वासा मत याद करना, नाउन बहुत simple सब्द है, नाउन एक Latin word है, जो की नूमेन से लिया गया है, नूमेन से लिया गया है, देखें कितना simple है, नाउन एक Latin सब्द है, नूमेन से लि नेम बोलते हैं, और हिंदी में नाम बोलते हैं, तो यह हो गया है, इंगलिस सब्ध, और यह हो गया है, हिंदी सब्ध, बता नहीं सकते हैं, कि नाम, नेम, और यह लेटिन हो गया, आपका नोमेस जो दिया गया है, यानि लेटिन सब्ध नाउन, इंगलिस सब्ध नेम, हिंद और इन्विजिबल देहां दो विजिबल और इन्विजिबल विजिबल मैं गाँ दोस्त पर्शन अनिमल प्लेस थीन इन्विजिबल मैं गाँ फिलिंग क्वालिटी एक्शन यह सब होगे दोस्त हमारा इन्विजिबल मैं किसमें होगे माई डियर इन्विजिबल अराम से अब बता सक किसी व्यक्ति का नाम क्या होगा दोस्त नाउन होगा किसी जानवर के नाम क्या होगा नाउन होगा किसी भी अस्थान का नाम नाउन होगा किसी वस्तू का नाम नाउ प्यार, हेटरड, क्वालिटी में होगै दोस्त, होनेश्टी, इंतेलिजेंसी, आपका ऑदेज是這樣 next आपका knowledge and service laughter, यह सब दोस्त होगे वह एक्टन, जो भर्प से बनते हैं , तो यह होगे वह नावन अदाल संच नान सकते हैं कोई दिकत देख लिए कितनाम साब को मताये गया समझज सकते हैं कोई दिकत dismiss 九वास तक टुन कह Angels 278 मतर्ट रटट नाम मनाए ओक्या पर एD मतर ंपको ख़ाइन एन का मतबता है ओव्जेक्ट अने बस्तू U का मतबता यूनिवर्स अने ब्रमांड और N का मतबता नीदर पताल तो ब्रमांड पताल में जितने भी नाम बस्तू है सब नाउन है एक सब में याद कर लो होज़ेगा? चलिए बहुत मुझे समझ में आ गया Parts of speech ऐसे ही परना है हर टीचर के लिए ये वीडियो है हर स्टुडेंट के लिए वीडियो है अब आता है दोस्त बारी किसकी? प्रोनाव तो परिभासा मत रटो बस ये समझो भाई साफ की प्रो मने बताए क्यव बदले प्रोमिस क्यव बदले अनावन तो मैंने आपको पढ़ा है नाम तो परिवस्ता आगे ना मेर में आने मेरा तो फिरों करतें लोग बूलताए के कम्स पृनावन आता है इन दो पर उन दॉर्फ ऑफ did rows js बता सकते हैं मालीज यहां पर राम है तो नहीं बॉले तो राम के लिए पर्वर ही सिता है तो इनके लिए पर्वाइब चीट पर्विए इट कोईडिकत बौाइज है तो इनके लिए मजूद हूँ नहीं मौजूद हूँ तब इसके लिए भी होगा कोई दिकत बना सकते हैं नहीं हाराम से बना सकते हैं ये प्रोनाऌन हो गया प्रोनाऌन क्या करते है भागू नाउन के बदले में आता है इंदे प्रिभास इसी में आप इसके बाद आता है भाई साफ तीसरा जिसको हम पढ़ते हैं एडजेक्टिव कि यह भी बहुत सीम्पल साइड दम सीम्पल है एडजेक्टिव तो सबसे पर तो यह पर हो एड़ एड़ में सुता है जोड़ना यह जेक्ट जो सब्द आया हूँ इंजेक्ट से आया है इसका काम है मिलाना और इसका मतलब आई भी वाला तो इससे पहले हमने क्या परावाओ इससे पहले हमने परावाओ इससे पहले हमने परावाओ नाउन और प्रोनाउन क्या परावाओ डियर नाउन और प्रोनाउन तो राम से पता सकते हैं कि ऐसा सब्द ध्यान दो ऐसा सब्द जो कुछ जोरे औ और कुछ मिलाए किसके बारे में नाउन और प्रनाउन के बारे में कुछ जोरे और मिलाए उसे एडसेक्टिव करते हैं अब यह नाउन को जो जवाब देगा अगर हम प्रस्ण करते हैं इस नाउन के बारे में पहला कि कैसा है नाउन कैसा है फिर पुछो नाउन कितना है और भाई कुसम से बोले गरांटी दे रहे हैं कि इसका जो भी यहां पर आंसर आएगा वह एड्सेक्टिव हो जैसे नाउन है यहां पर अब मैंने इस नाउन में दिया आपको राम और राम कैसा भाई और राम पूष दिया है कि राम कैसा है यह सपोर्ज करको मैंने आको दिया अभ यह कैसा है तो वाई मोटा है वाई कितना है और किसका लगार कैंजी अब मेला लरका है यह स्था एडजेक्टीव होग oh बता सकते कि नहीं कि को सिंप्ट है बहुत स्意ंप्ट सभाई यह फंडा है कोई बंदात पॉर्द कर प्रहा सकता है जहां भी मिल्या कैसा है कितना है किसका है और आता है बारी एडुजेक्टिव के बार आता है दोस्त वल का तो वल जो सब्थ है वह भर्वम से भर्वम इस कार्ज पॉझत है तो इसका कामी है कि कार्ज को बताना है अब यह वर्व जो सब्दोता है एक संदर साता है ध्यान दो यह हमारी आवस्था बताता है यह अमना पोसेशन बताता है यानिकि यह अधिकार यह बताते हैं आवस्था और यह कार्ज का मतल्स दोस्त इसमें आता है गो और यह अधिकार होता है दोस्त है अवस्था ओगया मैं कैसा हूँ मैं एक सिक्षक हूँ आई इस प्रकार से भर्व होते हैं जो भर्व का काम ही होता है क्या बता है दोस्त कि कुछ दो चीज का बहुत है यह देखना है कुछ होने तथा कुछ करने यह बोध करता है कुछ होने और कुछ करने जैसे मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूं तो I teach मैं पढ़ाता हूं तो यह हो गया मेरा करना यह क्या है दोस्त यह हो एक करना और मैं क्या हूं तो I am a teacher यह हो गया मेरा कुछ होना यह हो गया करना और यह हो गया होना इस प्रकार से भर्ब के लिए इदा में एक एक सब्द में समझें पार्ट पर स्पीच बहुत ही सिंपल तरीका से, अब आता है भाई साथ, भर्ब के बाद एक बारी आती है, जिसका नाम है, एड भर्ब, बहुत असान होता है भाई साथ, क्यूंकि इसको भी पन है, तो एड मिस जोड़ना, और भर्ब मिस किरिया, कितना असान है भाई, समझे एड सम्थिंग अबाउट भर्ब के बारें कुछ जोड़ दो, अम मैं सोचे को मैं रन कर रहा हूं, दोर रहा हूं, तो अगर मैं रन कैसा कर रहा हूं, मैं कैसा दोरता हूं, तो अगर मैं रन फास्ट कर रहा हूं, तो ये एड भर्ब है, अगर मैं रन सलो कर रहा हूं, तो हुआ है जोड़ से बोलन्हां ये से बोले है तो है जोड़ी बोक्त शोली बोले भीकशे के बारे हैं कुछ जोड़ नाए लेकिए actually मैं इसी भर्भ नहीं यह add करता है हमरा किसready भर्भ के बारे में Adjective को बारे में और खूद addverb को बारे में तीन चीज़ के बारे मैं भी सथनी बतलाता है जिसका नाम है Adverb ठीक है कोई दिकत अब आइए एड़वर्ब के बाद होता है बहुत सींपल साक्टापिक भाई बहुत असान जिसका नाम है एड़वर्ब के बाद क्या होता है भाई प्रि पोजिशन इसका काम बहुत ही असान है प्रि मीश होता है पहले और पोजिशन मीश होता है अस्थान और इस अस्थान भाई साथ, नाउन और प्रोनाउन ही आता है ओके? नाउन प्रोनाउन ही आएगा इस पोजिशन में कोई ने कोई यहाँ पे एक पोजिशन होगा, एक अवस्था होगा, एक प्रकार का कोई नाउन होगा और जिसके पहले ही आएगा और क्या करते है पता है सोज रिलेशन दर साथ ला है किसी दूसरे सब्दुख के साथ वाकर के किसी दूसरे सब्दुख साथ रिलेशन दर साथ है पोजिशन और याद रहना है यह जब भी आएगा तो नाउन पुनाउन पुनाउन जिसे मालों की अब ही नावन पतायों प्रवां बतायों तो यह आगे सा दव connected people अब अमेरिका तो यह प्रिपोज़न हो गया और यह हमारा किंप रह सामें कैंद रह सिम्वद प्रवॉ यह प्रश्ण। honour Re Kingdom heaven या कोई ने कोई pronoun के पहले आता है, इस प्रध्यान देना है दोस्त, बहुत important चीज़ है, कोई कई लड़के फस जाते हैं, ये noun pronoun के पहले आएगा तभी preposition कालाएगा, अगर noun pronoun के पहले नहीं आया तो ये preposition नहीं होगा, जिससे यहाँ देखे, he came in, तो ये in है, लेकि यहाँ तो noun pronoun नहीं है, कोई noun pronoun नहीं है, इस यह प्रेपोजिशन नहीं है, यह एक यह भरव है, ऐसे में, बहुत सा यह लड़के यहाँ पहले पहले जाते हैं, बहुत सा यह लड़के, ओके, यह समझना एक ता हम complete करना भाएगा, और प्रेपोजिशन के बाद आता है, बारी किसका conjunction, देख कितना चाहा है, सब्ध है, convince के साथ, convince, और जो भाईस आप junction होता है, इसका मतलत है, जोड़ना या मिलाना, जैसे कोई आप गारी पकड़ता है, पटना जंग्षन पर, या दिल्ली पर, या कही पर, इलाबाद, या महरास्ट्रा में, तो यह क्या करता है, जंग्षन है कि यातरी को गारी से मिलाता है, इसका काम क्या है, जोड़ना, मिलाना, यानि, joins करता है, इसका काम है, भाईस आप, joins करना, joins, two words, two words, या sentences, together, दो सब्दों को, या, दो वाक्यों को एक साथ जोड़ता है, जैसे है, मैं और तुम, या दोखो, मैं और तुम, आए समये, तो यह और जो सब्द है, यह कंजंग्सन है, दो वाक्यों को जोड़ सकता है, अगर तुम, मिल जाओ, जमाना, छोड़ देंगे हम, आए समये दोस्त, तो यह हो गया हमारा कंजंग्सन, यहां पर अगर सब्द आ गया, यह हो गया भाई, कंजंग्सन, दो वाक्य और इसके बाद आता है राता है इंटर जैक्सनद का मतल्द है यह भीकर ही भी बोस से हम इसको अंदर आज्यक्ठ का मतल्ब होता है एका-एक यानि कि अच्छानक फेकना जब अंदर की बात 1-1 बाहर फेका जाए उसको हमयों बहुत हैं इंटर जेक्शन यानि कि यह क्या करता भाई यह एक्सप्रेस करता है दरसालता है यानि एक्सप्रेस या एक्स्प्रेस करता है सटें कुछ भी बात है और एकएअ बाहर आ गया जैसे मैं किरकेट खेल ला हूँ और एक अएक मैंने छक्का मार्व महिच जिदा दिया तो मेरे सारे दोस्त बोले वाह हुर्रा क्या बने दोस्त हुर्रा कि मैं चल ला हूँ पैड में चोट लग गया उंगली फुट गया फुन भने लग दोस्त तो मैं बहुंद ओ ठीक है कोई बलता है अलाश हाय यह सब दोस हमने समझा basic पढ़ाई पार्स और स्पीच के बारे में ठीक है अगर आप एडवांस पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो पर बने लिए आगे लिए आगे लिए आपको बताएंगे अगर अच्छा रगए माइडियर तो कम से कम आप लोग शेयर किजिएगा अपने दोस्तों के पास और दोस्त जरूर कहिएगा इस वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भाई बताएं कि सुरू सर पढ़ाई हो रहा है तो इसलिए आप लोग लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस् फिर मिलते हैं लोग अगले वीडियो में तब तक लिए मुंस्टर वेल्कम और देखते रहे ओके जय हिन जय बात